तो आज था हमारा चौथा दिन और ऊपर से संडे भी था। तो आज हमने सुबह जो अपना Target सेट किया था कि आर डब्ल्यू ए के चार वीकली टेस्ट को मारना है, वो सारे Target फाइनली अभी कंप्लीट हो चुके हैं। तो हमने S S C G D, U P S I, constable और हेड ऑपरेटर इन चार टेस्ट को पूरा मार लिया है। तो ये सारे टेस्ट को मारने के बाद एक चीज़ समझ में आया है कि अभी जो हम मेहनत कर रहे थे, यानी जो अभी हम पढ़ाई कर रहे थे जितनी देर, उतने से कुछ नहीं उखड़ने वाला। बहुत मेहनत करनी पड़ेगी भाई, मतलब अपनी पढ़ाई को अब बढ़ानी पड़ेगी। पूरा जो टाइम इधर उधर जा रहा था अब उसको कम करके केवल पढ़ाई पे टाइम देना है और कहीं नहीं। तो एक बार चलिए देख लेते हैं कि आज मेरा किसमें कितना नंबर था। तो सबसे पहले S S C G D का देख लेते हैं। तो उसमें 160 में से आज मेरा 108 था। इससे पहले मेरा 131 था, लेकिन इस बार 108 आ गया। क्योंकि अगर टेस्ट आप जब भी मारने जा रहे हो तो सीरियस होके बहुत मत मारिए, मतलब सिंपल रिलैक्स होके मारिए, तब आपका नंबर ठीक ठाक आएगा। हिंदी में मेरा 15 था, 5 गलत हो गए थे। मैथ में 17, रीजनिंग में 17, जीके में 9 था और रैंक मेरा साठ हज़ार में से 5000 के करीब था। उसके बाद हमने मारा यूपीएसआई का, जिसमें 400 में से दो तो दो सौ बहत्तर आया था और 109 सही, इक्यावन गलत। हिंदी में 30 था, मैथ में 30 था, रीजनिंग में 29 था, जीके में 20 था। इसमें केवल नौ सौ सैंतालीस बच्चों ने मारा था, जिसमें से मेरा रैंक 23 है। उसके बाद हमने यूपी कांस्टेबल का मारा, जिसमें से 300 में से एक सौ पंचानवे, दो सौ भी पार नहीं हो पाया। इसका मतलब पढ़ाई में अभी कमी रह गई है, बहुत पढ़ना है भाई। जब तक दो सौ, ढाई सौ के करीब ना जाए तब तक पढ़ाई करते रहो। इसमें रैंक, इसमें भी काफ़ी बच्चे बढ़ गए हैं, पैंतालीस हज़ार बच्चे मार रहे हैं, जिसमें से मेरा रैंक तीन हज़ार है। और जीके में बारह सही, मैथ में उन्नीस सही, हिंदी में तीस सही, रीजनिंग में चौवालीस सही। उसके बाद हमने मारा लास्ट में यूपी असिस्टेंट ऑपरेटर का, जिसमें से मेरा चार सौ में से दो सौ छियासी आया था। इससे पहले जब हमने मारा था अगले संडे को तो दो सौ अस्सी के करीब आया था। इसमें मेरा एक सौ तिरालीस सही, हिंदी में तैंतीस, मैथ में चौबीस, रीजनिंग में तिरसठ, जीके में तेईस। तो ये था हमारा आज का स्कोर। तो भाई एक चीज़ समझ में आ गया है कि अभी जो हम मेहनत कर रहे थे उससे अब कुछ नहीं उखड़ने वाला। अब अपनी मेहनत को दुगना करी, दुगना करना पड़ेगा और पढ़ाई भी पूरा ध्यान लगाना होगा। आप में से बहुत से ऐसे लोग होंगे जो मॉक टेस्ट नहीं लगाते हैं। बहुत सारे लोग तो मॉक टेस्ट लगाने से डरते हैं कि उनका नंबर कम आ जाएगा। देखिए मॉक टेस्ट में नंबर कम आने से कोई दिक्कत नहीं। अगर आपका नंबर कम आ रहा है तो इससे आप सीख रहे हैं कि मतलब क्यों कम आ रहा है, कहाँ कमी रह रहेगी कम आ रहा है, आप उसको सही करिए। मॉक टेस्ट मारना बहुत ज़रूरी है। अगर नंबर एक ही नंबर आ रहा है फिर भी मारिए, सिलेबस पढ़िए। अगर आपका सिलेबस नहीं कंप्लीट है तो हर संडे को मारिए, कम से कम संडे को तो पता चल जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। अगर नंबर बढ़ेगा इसकी मतलब, इसका मतलब तैयारी आपकी सही है। तो हर संडे को कम से कम एक मॉक तो मारना ही चाहिए अगर आप डेली नहीं मार पा रहे हैं तो।